हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके सिंह। आज हम बात कर रहे हैं आपके साथ 66th BPSC mains के बारे में। जी, आपका मेंस एग्जाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है। आप लोगों को ये समय अब नहीं है कि नए क्वेश्चन की तैयारी करें, समय आ गया है कि सजेस्टेड क्वेश्चन की तैयारी करें, सेलेक्टेड क्वेश्चन की तैयारी करें। जब आप मैक्सिमम क्वेश्चन में उलझे रहेंगे तो कुछ खास क्वेश्चन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस प्रकार के प्रश्न की तैयारी आप नहीं कर पाएंगे। अमूमन प्रत्येक पेपर में आपको कम से कम 15 क्वेश्चन ऐसे तैयार करने होते हैं कि एकदम पूरा मुंह पर याद हो, एकदम जैसे ही आए पटापट लिख दें। 20 से 22 मिनट आपको एक प्रश्न लिखने का समय रहता है और आपको दिमाग में जब याद होगा तो वो नहीं लिखाएगा। ये आपके यूं कहे ना कि हाथ को याद है, इस तरह से याद करनी होगी। तो ऐसा करने के लिए आपको सेलेक्टेड क्वेश्चन की तैयारी करनी है। उसमें भी यदि आप बहुत अच्छी तैयारी नहीं कर पाए हैं तो आप और कम कर दीजिए, 15 को कम करके आप 12 पर आ जाइए। तो ऐसे में क्या करना है कि सभी सेक्शन से जीएस पेपर 1 के 3 सेक्शन में से 2 सेक्शन है जहां सजेशन काम करता है, पहले के भी सजेशन काम आए हैं विद्यार्थियों को, और सेलेक्टेड उसमें भी जैसे कि 6 क्वेश्चन के आंसर्स आपको लिखने हैं तो उसमें से आप 8 क्वेश्चन ऐसे रखें कि पूरा जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा याद रहे, उसमें किसी भी प्रकार के कोई कमी नहीं हो, पॉइंट टू पॉइंट याद रहे। और आंसर आप कितना बड़ा लिखते हैं इससे मतलब नहीं है, मतलब है कि आप कितना मैटर उसमें ऐड करते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि आप बकवास मत कीजिए वहाँ पर, वहाँ पर आप कितना टॉपिक देते हैं, कितने कम शब्द में कितने ज़्यादा जानकारी उसमें शामिल करते हैं, ये मायने रखता है। इसलिए आपको वहाँ पर बकवास नहीं लिखना है, वर्ड कम हो और जो पूछना चाह रहा है उस टाइप का उत्तर लिखना है। उसमें एक्स्ट्रा लैंग्वेजेस you का यूज जो है वो मिनिमम होना चाहिए। आप यूं ही कहानी की तरह नहीं लिखकर उसको पॉइंट वाइज दिखाइए तो उसमें आपको ज़्यादा मार्क्स दिए जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को 2 क्वेश्चन दे रहा हूँ, ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आप कितना क्वेश्चन तैयारी किए हैं तो यह पहले से भी किए होंगे, लेकिन आज मैं इसलिए दे रहा हूँ कि इसको कंठस्थ कर लीजिए कि किसी भी हालत में यदि यह प्रश्न आता है तो इसको हम 20 मिनट में लिख के ख़त्म कर दें। क्योंकि मैं आपको जीएस पेपर 1 में कुल छः से आठ प्रश्न करवाऊंगा और जीएस पेपर टू में बारह क्वेश्चन या दस क्वेश्चन करवाऊंगा। उनमें से मैं सबकी तो गारंटी नहीं लेता हूं कि इतना में से ही सब कुछ आ जाएगा, लेकिन इतनी गारंटी मैं आपको ज़रूर दे सकता हूं कि इतने में से आपका मैक्सिमम क्वेश्चन आएगा ही। इसलिए आज का दोनों क्वेश्चन फटाफट आप देखें। मैं बड़ा वीडियो इसलिए नहीं बनाता हूं क्योंकि आपके पास समय कम है। बड़ा वीडियो हो जाएगा तो फिर वीडियो देखने में आपका समय चला जाएगा, इसलिए मैं तीन चार पाँच मिनट का मैक्सिमम वीडियो बना रहा हूं और दो क्वेश्चन मैं कोशिश करता हूं आपको, और मैं छोटा वीडियो में ही आपको दोनों क्वेश्चन नेक्स्ट डे एक्सप्लेन कर दूंगा। तो आज आपका टॉपिक रहा जीएस पेपर वन के खंड क से आप पटना कलम चित्रकला शैली को तैयार करेंगे। इस पटना कलम चित्रकला शैली के जितनी जानकारियां आप लोगों के पास है उस सबको बढ़िया से तरीके से मल्टी डायमेंशनल में तैयार करके रख लें और जैसा प्रश्न पूछे आप उस प्रकार का उत्तर दीजिए। ठीक है, दूसरा पेपर वन के ही खंड दूसरा से, दूसरे खंड से है, खंड ख से है। वहां पर मैं आपको क्वाड दे रहा हूं। क्वाड समूह भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया का जो समूह है, इसका भी मल्टी डायरेक्शनल में आप तैयार करेंगे। उसमें इंडिया का क्या रोल है, क्वाड का क्या रोल है, किस उद्देश्य से तैयार किया गया है, चाइना की क्या भूमिका है, बाकी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, यानी आपको मल्टी डायरेक्शनल में इसको तैयार करना है। तो ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने जगह आप पढ़े हैं या जितने हैं, सब लोग मुझे लगता है कि पहले से भी पढ़े हैं, लेकिन बताने का सेंस क्या है कि आप इसको कंठस्थ कर लें। कंठस्थ का मीन्स क्या हुआ कि आपको 20 से 22 मिनट में टोटल साढ़े तीन सौ से 400 वर्ड में लिख देना है। लिखते समय एक्स्ट्रा अपने मन से बनी बनाई भाषा का प्रयोग कम करना है और जो फैक्ट्स है वो ज़्यादा भरना है। आप कभी-कभी क्या करते हैं कि अपने मन से लिखने लग जाते हैं, सोच के लिखने लग जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि आप वर्ड एक्स्ट्रा शामिल उसमें हो जाता है और समय भी थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। तो बिना मतलब का वर्ड, बिना सोचे समझे एक्स्ट्रा वर्ड शामिल ना करें और फैक्ट्स ज़्यादा से ज़्यादा डालें, पॉइंट वाइज लिखने का प्रयास करें। इतना आपके लिए काफ़ी है। और मैं कल फिर इससे रिलेटेड थोड़ा सा बात और करूंगा और दो प्रश्न आपको फिर से सेकेंड पेपर का जीएस का दे दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।